Hello mommies, welcome to NG fun learning. आज मैं बात करने वाली हूँ article A और An की इंट्रोडक्शन क्लास यूकेजी और वन के बच्चों को कैसे कराया जाए, कैसे समझाया जाए कि ये होते क्या है और कैसे और कहाँ इनका यूज़ करना है। तो यूजेज ऑफ A An देखेंगे आज की वीडियो में हम। एक्चुअली ये हमारे लिए बहुत इजी टॉपिक है, पर छोटे बच्चों के लिए बड़ा कंफ्यूजिंग होता है। वो कहाँ ए लगाना है, कहाँ An लगाना है, इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं और बार बार मिस्टेक्स करते हैं। तो इसी का सॉल्यूशन है ये वीडियो। आज हम इसके यूजेज देखेंगे और इससे रिलेटेड कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग से वर्कशीट देखने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, ये बहुत ही यूजफुल होने वाला है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इंट्रोडक्शन ऑफ आर्टिकल से पहले बच्चे को वॉवेल्स का ज्ञान अच्छे से होना चाहिए। वॉवेल्स एंड कॉन्सोनेंट की वीडियो मैं ऑलरेडी चैनल पे अपलोड कर चुकी हूँ, उसे भी आप ज़रूर देखें। अगर आपके बच्चे ने वॉवेल को लर्न कर लिया है, जो कि हमें उसे फिंगर पे बताना बताया था मैंने अपने चैनल में, ए ई आई ओ यू, इस तरह से उसे फिंगर पे लर्न करवा दीजिए। Five letters A E I O U, A E I O U, ये फाइव मैजिकल लेटर्स बोलकर उन्हें बताइए, उनके फिंगर पे उन्हें लर्न करवाइए। उसके बाद बाकी जो बच गए वो कॉन्सोनेंट है। ये मैं ऑलरेडी अपने वीडियो में, लास्ट वीडियो में बता चुकी हूँ। आज मैं बात करने वाली हूँ ए और An का यूजेस कैसे सिखाया जाए। तो पहले हम An के यूजेज देखेंगे। An का यूज कहाँ होता है? बिफोर वॉवेल्स। ऐसे तो इसके बहुत से रूल्स होते हैं, articles a an the use करने के बहुत सारे रूल्स होते हैं, पर इनिशियली हमें छोटे बच्चे को बस इनका इंट्रोडक्शन करवाना है, तो उन्हें हम वॉवेल और कॉन्सोनेंट के थ्रू ही समझाएंगे कि An का यूज वॉवेल के आगे होता है और ए का यूज कॉन्सोनेंट के आगे होता है। तो अगर बच्चे ने ए ई आई ओ यू को लर्न कर लिया है, रट लिया है, देन हमें बोलना है कि जितने भी वॉवेल से शुरू होने वाले वर्ड्स होंगे उनके आगे तुम्हें An लगाना है। जैसे एप्पल, बहुत ही कॉमन वर्ड एप्पल, तो ये ए से शुरू हो रहा है इसलिए इसके आगे होगा An एप्पल। और ये ए और An हमेशा एक चीज़ के लिए होता है। अगर यहाँ एप्पल्स होगा तो An नहीं लगेगा। बच्चे को ये भी क्लियर कर दीजिएगा कि ए और An केवल सिंगुलर नाउन के साथ होता है, सिंगुलर एक अकेले चीज़ के लिए होता है। अगर एस लगा हुआ है then no a no An, ठीक है। अगर वर्ड के स्टार्टिंग में वॉवेल की साउंड आ रही है या वॉवेल खुद है तो An लगेगा। जैसे एप्पल के आगे An लग गया, इसी तरह से आई, आई के आगे An लगेगा। इंक पॉट, इंक पॉट, तो An इंक पॉट, इस तरह से। आउल, तो An owl, क्योंकि यहाँ पे ओ है, ठीक है। उसके बाद इसको बताना है कि बिफोर कॉन्सोनेंट, कॉन्सोनेंट के पहले हमें ए लगाना है। जैसे बस, तो ये बी है तो यहाँ पे ए बस। इसी तरह से bat, a bat, cup, a cup. तो सिंपल सी एक बात बच्चे को बतानी है कि फाइव मैजिकल लेटर्स जो वॉवेल्स होते हैं उनके आगे An लगेगा और इनो, इन्हें छोड़कर जो भी कॉन्सोनेंट हैं उनके आगे ए लगना है। इनिशियली बच्चे को यही बताना है, बाद में बहुत सारे रूल्स धीरे धीरे ऐड ऑन होते जाएंगे। पर यूकेजी और Class 1 के बच्चों को बस ये इंट्रोड्यूस करवाना होता है, तो उन्हें बस यही बताना है कि वॉवेल के आगे An और इसके आगे ए। आगे चल के उन्हें बताना होता है कि कुछ कॉन्सोनेंट होते हैं जिनकी साउंड वॉवेल की आती है, साउंड वॉवेल की आ रही है वो कॉन्सोनेंट, जैसे आवर, आवर, यहाँ एच साइलेंट है तो बच्चे एच देखकर ए लगा देंगे, ए आवर, लेकिन उन्हें यहाँ फिर थोड़ा सा और बताना है कि ये आवर आ से शुरू हो रहा है इसलिए An होगा। तो ये कुछ एक्सेप्शंस हैं जिन्हें बाद में बताना है, पहले हमें सिंपली वॉवेल समझाना है कि वॉवेल के आगे An और कॉन्सोनेंट उनके आगे अ लगाना है। हो गया, इस तरह से कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, आपने उन्हें समझा दिया। तब हम उन्हें इससे रिलेटेड कुछ worksheets करवाएंगे। तो सबसे पहली वर्कशीट्स है ड्राइंग देखकर, फोटोज़ देखकर, कलरिंग देखकर बच्चे अट्रैक्ट होते हैं। तो इनिशियली worksheets ऐसे ही बनाने होते हैं बच्चों के। इधर फोटोज़ बना दिया आपने, अब इधर डैश एप्पल और एप्पल की फ़ोटो भी है, बच्चे से बोलना है ए और An तुम्हें इस डैश की जगह पे लिखना है। तो एप्पल के आगे क्या आ रहा है, ए, ए क्या है, वॉवेल, मैजिकल वर्ड्स, तो इसके आगे क्या लगाओगे, An, An apple. फिर कलर करो, बड़ा मज़ा आता है बच्चे को कलरिंग में। फिर आ गया कार, कार, कार शुरू हो रहा है सी से, तो ये वॉवेल नहीं है, कॉन्सोनेंट है, तो ए। फिश, फिर से कॉन्सोनेंट, तो ए। इग्लू, इग्लू में क्या आ गया, I, I is a vowel, तो यहाँ पे An. Flower, flower again a consonant, तो ए। बॉल फिर से कॉन्सोनेंट, तो ए। आइसक्रीम, अब आइसक्रीम क्या है, I, I is a again a vowel, तो यहाँ पे An आइस। फिर ये एक टाइप हो गया। इस तरह से फोटोज़ बनाकर करवाइए। इसके बाद थोड़ा सा अलग करने के लिए आप उन्हें ये वाली वर्कशीट करवाइए। अब आपने फ़ोटो नहीं बनाना है, बस लिख देना है। बहुत सारे वर्ड्स लिख दीजिए और फिर उन्हें A An लिखते जाना है डैश में। तो onion, onion, an onion, ear, an ear. अब आ गया डॉल, डॉल और डॉल, क्योंकि ये कॉन्सोनेंट है, यहाँ पे ये वॉवेल था। बैट कॉन्सोनेंट है। एरोप्लेन ए, तो An एरोप्लेन। इसी तरह से ट्री और ट्री। मग कॉन्सोनेंट है तो a mug. Orange, orange, an orange. O क्या है, वॉवेल है। पॉट, अ पॉट, इस तरह से। देन बारी आती है थर्ड वर्कशीट की, जो कि मैंने इस तरह से बनाए हैं। इसमें क्या करना है, आपने एक बॉक्स बनाइए, उसमें बहुत सारे वर्ड्स आप लिख दीजिए, मिले हुए कॉन्सोनेंट से और वॉवेल से रिलेटेड वर्ड्स आपने लिख देना है। देन ऊपर लिखना है choose the words and put under A and An. इस तरह से कॉलम बना दिया आपने ए और एन। अब बॉक्स के अंदर से बच्चा ढूंढेगा ए के नीचे कौन सा होगा, एन के नीचे कौन सा होगा, ये करना है। थोड़ा सा डिफरेंट है पर बच्चे को बड़ा मज़ा आता है करने में। अब वो भले ही वर्ड को न पढ़ पाएँ पर इनिशियल लेटर से ही समझ जाएंगे कि ये वॉवेल से शुरू हो रहा है तो ये इस कॉलम में जाएगा। बैग, ये कॉन्सोनेंट से शुरू हो रहा है तो इस कॉलम में आएगा। नेट, ये इस कॉलम में जाएगा। आउल, ये इस कॉलम में जाएगा। इस तरह से जब बच्चे करते हैं तो उन्हें बड़ा मज़ा आता है। ट्री इधर आएगा, आर्म इधर आएगा। इस तरह से बहुत सारा वर्कशीट आप बना दीजिए और एक या दो वर्कशीट करवाते रहिए बीच बीच में, तो बच्चे भूलेंगे भी नहीं। और उन्हें फिंगर पे लर्न करवा दीजिए ए ई आई ओ यू, ये फाइव मैजिकल लेटर्स हैं और इनके आगे तुम्हें एन लगाना है और रिमेनिंग सारे अल्फ़ाबेट जो हैं वो कॉन्सोनेंट हैं, उनके आगे तुम्हें ए लगाना है। और इस तरह से बहुत सारे worksheets बनवाकर उनकी खूब सारी प्रैक्टिस करवाइए। तो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, आप भी इस तरह से बच्चे को इंट्रोड्यूस, ये टर्म इंट्रोड्यूस करवाइए और फिर इस तरह से वर्कशीट बनाकर उनका प्रैक्टिस करवाइए। तो आई होप ये वीडियो आपको यूजफुल लगेगी। यूजफुल लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, bye bye.